हाई एवरिवन मदलिका किचन में आपका सागत है आद में बनाने जा रही हूँ वेजी टेबल मसारा टोस्ट देखिए कैसे बनाती हूँ से पहले से बनाने के लिए हमने बेशन लिया हुआ है हाफ और हमने बेशन लिया है इसमें हम डालेंगे इसमेंच पालक थोड़ी सी पालक है इसे जो भी वेजी टेबल आपको पसंदे हो आप दाल सकते हैं पहले इसमें हम में डालें स्पीनिच इसमें बार हम में डाला थोड़ा सा कटा हुआ ओनियन हाफ टमेटो थोड़ा सा हरा धनिया विर्ची अद्रक का पेस्ट और अभी थोड़े से हम इसमें डालेंगे मसाले लिटिल सॉल्ट लाद मिर्ची पाउडर सूखा धनिया का पाउडर लिटिल हल्दी और अभी साथ में हम डालेंगे थोड़ा सा चाट मसाला ड्राय मेंगो पाउडर थोड़ी सी कस्तूरी में थी अब इन सब का हम पानी डालके थोड़ा घोल बना लेंगे मिक्स कर देंगे पहले मसाले को अच्छे से हम अब पानी डालके इसका थोड़ा पतला खोल बनाएंगे बहुत जाद पतला नहीं करने गाडा घोल बनाना है हम दो इसमें आप और भी वेजिटेवर डाल सकते मटर भी डाल सकते ग्रीन मटर कैप्सिकम जो भी आपको वेजिटेवर पसंद है वह आप डाल सकते गाजर थोड़ा थोड़ा पानी डालके घोल बनाएंगे इस तरीके से हम बनाड़ेंगे ना इसको पतला बनाएंगे ना ज्यादा गाड़ा बनाएंगे अभी दूसरी तरफ हम क्या करेंगे अपना तवा ये फ्राई पेन को हम गरम करने रखेंगे इसमें हम डाने लिए थोड़ा सा ओल लगाएंगे ग्रीस करेंगे आप चाहें तो इसे ये बटर वखी से भी ग्रीस कर सकते हैं हल्का हल्का पर ग्रीस करना है जिससे कि हमारी ब्रैड इस पर स्टिकना हो अब इसको हम फड़ा बेट करेंगे तवी को गरम होने का अब ही तब हमारा खलका सा गरम हो गया है तो इसमें हमने चार ब्रैड ली है मैंने तीनी ब्रैड का यूज़ किया आप जितनी चाह उतनी ब्रैड का बना सकते हैं इस कौण्टिटिटी वे आपको चाहिए अभी ब्र बनाए उसमें डिप कर देंगे अच्छे से खीरे को हम इसके चारो तरफ लगा देंगे अच्छे से जिससे वेजी टेबल सारी स्टिक हो जाए इस पर इस तरीके से अभी इसको उठा के हाँ तब यह पर डाल देंगे सिखने के लिए उसको स्लो फ्रेम पर हम रोस्ट होने देंगे अभी इसको हम दूसरी तरह भी परट देंगे देखें कितना अच्छे लग रही है अभी यह हमारी ब्रेड अच्छे सिख गई है इसको हम निकाल देंगे इसी तरीके से हम दूसरी डाल देंगे ब्रेड इसको हलका से ग्रीज किया ब्रेड गिया एक ब्रेड को अच्छे से हम कोट किया उपर सब्जिया इसी तरह से इसी तरह से हमने दूसरी ब्रेड को भी डाल दिया है इसको भी हम सिखने देंगे इस तरीके से हमने सारी ब्रेड बना दिया अपनी गैस को बन किया कि यह रेडी हो गया हमारा वेजीटेवल मसाला ब्रेड टोस्ट या इसको रुचुलू भी बोलते हैं इसको अब यह हम चाहिए तो इसको दो पीस में हम ऐसे कट कर देंगे अच्छा है कि चक्कु से कट कर सकते हैं मैं इससे कर दिया है यह देखिए इस तरीके से इसे कितना अच्छा लग रहे देखिए घाने बहुत ही टेस्टी लगते हैं इसको अब यह से हम कट करके सर्विंग प्लीन में लगा देंगे रही बन गए मसाला बैज़ी ब्रैट टोस्ट यह रेडियो होगे हमारा वेजिटेबल मसाला टोस्ट यह खाने बहुत ही टेस्टी रखता है बहुत सिंपल रेसिपी है आप जरू ट्राई किजिए अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज लाइक कीजिए शेर कीजिए सबस्क्राइब कीजिए thank you